आज की टॉपिक में हम सीट handling पे डिस्कशन करेंगे। जैसे कि मैंने आपको लास्ट क्लास में बताया था कि वीवी ऑब्जेक्ट के चार पार्ट होते हैं। पहला होता है आपका एप्लीकेशन, वर्कबुक, शीट्स, रेंज। तो हम एप्लीकेशन को इग्नोर किए हैं अभी फिलहाल, वर्कबुक्स को हम पढ़ चुके हैं और हम शीट्स की पढ़ने की बात ही आती है कि आज हम शीट्स को पढ़ेंगे। तो सबसे पहले इस चीज़ को जानिए कि शीट्स के दो नेम होते हैं वीवी के अकॉर्डिंग। पहला कैप्शन नेम जो बाहर आपको दिखता है, जिसको आप यूजर चेंज कर सकता है, और दूसरा होता है प्रॉपर्टी नेम जिसको सिर्फ प्रोग्रामर ही चेंज कर सकता है। तो कैसे करेंगे इसको, पहले हम बात करेंगे कॉलिंग की कि इसको कॉल कैसे करेंगे। तो यहाँ पे कॉल करने का तीन तरीका है, जैसे लास्ट क्लास में डिस्कस किया था मैंने आपको कि सीट उसके प्रॉपर्टी नेम से आप उसको बोल सकते हैं सीट डॉट सेलेक्ट या एक्टिवेट, या उसका कैप्शन नेम कि सीट वन डॉट सेलेक्ट, या फिर उसका sequence number one two three जो भी पोजीशन है डॉट सेलेक्ट, और एक आपको एक्टिव शीट तो पता ही है। तो इन चारों में किसी को कंफ्यूजन है?
नहीं सर, कोई कंफ्यूजन नहीं।
तो Seat ये हमारा प्रॉपर्टी नेम है, ये हमारा कैप्शन नेम जो बाहर दिखता है, इसका सीक्वेंस जो पहले नंबर पोजीशन पे या दूसरे नंबर पोजीशन पे होगा, एक्टिव शीट जैसा एक्टिव शीट होता है।
No sir.
अब हम बात करते हैं कि आखिर शीट पे क्या क्या किया जाता है। सबसे पहले बात करते हैं शीट को ऐड करने का। तो शीट्स डॉट ऐड हमने सिंपल लिख दिया, तो जो एक्टिवेट है, जो सीट वन एक्टिवेट है, इससे पहले एक सीट ऐड कर देगा। जी हाँ, एक सीट ऐड कर देगा और हमें उसका नाम देना है, तो sheet active sheet dot name equal to हम नाम दे देंगे यहाँ पे जैसे data. अब एक्टिव शीट क्यों किया, हमें पता है कि जब भी शीट ऐड होती है तो sheet one two three four five six seven कुछ भी हो सकता है, बट जो ऐड होती है वो आपका एक्टिवेट होता है। तो यहाँ पे हमने एक्टिव शीट डॉट नेम दे दिया, लेकिन मुझे पता है कि मुझे सीट ऐड करने के बाद नेम देना ही है, तो हम direct sheet dot sheet sheets dot add dot name कर दूंगा और इक्वल टू data कर दूंगा। तो data नाम का सीट ही इंसर्ट। लेकिन अब मुझे सीट जो ऐड करना है किसी पोजीशंस के ऐड करना है, तो इसे स्पेस मारिएगा तो बिफोर आफ्टर काउंट तीन चीज आपको यहाँ दिखेगा। बिफोर मतलब किस सीट से पहले आप, मुझे मान लो सीट थ्री से पहले ऐड करना है, तो इन चारों में से कोई एक दे सकते हैं आप यहाँ पे। जैसे हमने बोल दिया कि शीट्स और यहाँ पे सीट थ्री, या फिर उसका सीक्वेंस नंबर या प्रॉपर्टी नेम यहाँ आप लिखेंगे, उससे पहले ऐड होगा। लेकिन मुझे मान लीजिए सीट के बाद ऐड करना है तो मैं यहाँ पे इक्वल कर दूंगा, तो कॉमा कर दूंगा, तो सीट आफ्टर में चला जाएगा। मतलब कि हमने इसको बिफोर को ब्लैंक छोड़ दिया, ब्लैंक मतलब कि हमने इसको ब्लैंक को हमने स्किप कर दिया, तो ये आफ्टर में चला गया। लेकिन मान लीजिए मुझे सबसे लास्ट में ऐड करना है, तो मैं अभी फिलहाल देख रहा हूँ कि मेरे तीन सीट है, तो मैं यहाँ पे थ्री कर दिया, मतलब कि आफ्टर थ्री शीट, तीन शीट के बाद आप इसको यूज कर सकते हैं। ओके, शीट को ऐड कर दिया। अब यहाँ पे थ्री हमने किया तो हर बार मैं सीट थ्री थोड़ी होगा, हो सकता है कि बढ़ जाए, हो सकता है घट जाए। तो यहाँ पे एक फॉर्मूला हम लगा सकते हैं शीट्स डॉट काउंट। अब एक कोड हर बार मेरे शीट को लास्ट में ऐड करेगा।
सॉरी सर, एक मैसेज आ गया था। तो सीट को ऐड करना सीख गए, कोई डाउट इसमें?
हेलो।
सीट को ऐड करना सीख गए, कोई डाउट इसमें?
सुजीत सर, प्रीतम बात कर रहा हूँ।
हाँ प्रीतम जी।
मैं कह रहा हूँ कि जैसे ये आपने sheet dot add dot name किया ना सर यहाँ पे, ठीक है ना।
हम्म
अगर मुझे पांच सीट करनी है यहाँ पे ऐड, डिफरेंट डिफरेंट नेम देना उसको, तो इस केस में कैसे करेंगे?
आपको पांच सीट ऐड करनी है डिफरेंट डिफरेंट नेम से, तो अगर आपके पास नेम स्पेसिफिक है तो आपको इस कोड को पांच बार लिखना पड़ेगा, ठीक है।
अच्छा।
लेकिन आप चाहते हैं कि नहीं मुझे एक बार पांच सीट ऐड हो जाए,
हम्म हम्म।
तो उसके लिए आप यहाँ पे कॉमा दीजिए, कॉमा दीजिए, काउंट पे जाइए, पांच ऐड कर देगा ऐसा।
लेकिन नेम कैसे देंगे इनको अलग अलग?
तो नेम देने के लिए फिर आपको यहाँ पे सीट्स का काउंट नंबर के वन डॉट नेम, यहाँ पे नेम, फिर इक्वल टू जो नाम देना है, जैसे data, data one, data two दीजिए।
अच्छा अच्छा, मतलब हम एक ही उसमें नहीं दे सकते, मतलब डायनेमिक नहीं कर सकते इसको एक ही लाइन में, राइट?
एक बार में आप एक ही सीट नेम के साथ ऐड कर सकते हैं या फिर नेम डाल सकते हैं। आपके पास ज़्यादा शीट्स है फिर हमें लूप वगैरह का इस्तेमाल करना पड़ेगा, जो कि आगे क्लासेस में मैं कवर करूंगा।
ठीक ठीक। एक ही क्वेश्चन दिया आपसे,
हाँ,
जैसे आपने यहाँ पे लिखा हुआ ना, जैसे हमने एक ही उसमें लिखा यहाँ पे, जैसे सीट डॉट आपने ऐड किया इसको, एक में लिख दिया आपने, इसको ऐड भी कर दिया, नेम भी दे दिया। ऐसे वर्क शीट में नहीं कर सकते हम, राइट?
वर्कबुक,
वर्कबुक में, सॉरी।
हाँ तो किया, बताया तो था, workbook dot add dot save as तो बताया था मैंने आपको।
नहीं, नेम की बात कर रहा हूँ मैं, नेम।
वर्कबुक सेव तब नाम डलेगी ना सर, फाइल की बात कर रहे हैं ना, वर्कशीट और शीट एक ही होता है।
नहीं नहीं, मैं वर्कबुक की बात बात कर रहा हूँ।
हाँ तो नेम नहीं हो सकती, रीनेम, फाइल को रीनेम करने का अलग तरीका है, यहाँ पे फाइल सेव एज होता है।
अच्छा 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 अच्छा, ठीक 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 ठीक
फाइल रीनेम, फाइल को रीनेम करना Excel का नहीं है, वो फोल्डर का पार्ट है।
हम्म,
अब फाइल करने के लिए मैंने मान लीजिए इसको रीनेम किया, एफ टू प्रेस किया, तो ये इस प्रॉपर्टी नहीं हुआ, फोल्डर का हुआ।
ओके। हम्म हम्म हम्म, हाँ, नहीं मैं कह रहा था, जैसे हमने यहाँ पे किया ना, जैसे आपने यहाँ पे कर रखा अगर।
समझ? ठीक है, हाँ नहीं हो सकता अलग, वो नेम सिर्फ सीट का चेंज होता है, फाइल का सेव एज होता है।
ठीक ठीक है, ठीक ठीक ठीक।
तो आगे बढ़ते हैं, सीट में हमने सीट को हमने ऐड करना सीख लिया। ओके, अब सीट ऐड हुआ है तो सीट को डिलीट करना भी होगा। तो मान लीजिए मुझे सीट वन को डिलीट करना है तो सीट वन डॉट डिलीट। अब सीट वन डॉट डिलीट अगर आपने लिख दिया तो ये सीट आपका डिलीट नहीं होगा। डिलीट होने से पहले आपसे एक पॉपअप देगा, मतलब कि एक कंफर्मेशन मांगेगा। हर बार ये होगा सर, इस तरह कंफर्मेशन मांगेगा। अब मैं इस कंफर्मेशन को पास पास आउट करना चाहता हूँ, मतलब कि कंफर्मेशन ना मांगे, डायरेक्ट डिलीट कर दे। क्योंकि कंफर्मेशन मांगेगा तो मेरा माइक्रो स्टक हो जाएगा, जब तक कि मैं डिलीट पे क्लिक नहीं करूंगा तब तक नीचे की बाकी कोड को रन नहीं करेगा। तो जब भी आप डिलीट का डिलीट का कोड यूज करें, डिलीट के कोड से पहले आप यहाँ पे एप्लीकेशन डॉट एक minute application dot display alert equal to false कर दे। ओके, तो इससे क्या होगा कि अलर्ट को देने वाला system हमने यहाँ पे डिसेबल कर दिया, तो फिर डायरेक्टली वो डिलीट हो जाएगा। इसका ध्यान हमेशा रखिएगा, कभी भी सीट को डिलीट करेंगे तो इसका यूज जरूर करेंगे। ओके, उसके बाद अब बात करते हैं कि कोई पर्टिकुलर सीट को अगर मुझे किसी को मेल करना है, मान लीजिए data है, मुझे इस किसी को मेल करना है, तो हम एक पर्टिकुलर शीट को तो मेल नहीं कर सकते ना, मेल होता है फाइल मेल होगा ना पूरा सर। तो मुझे इस पर्टिकुलर शीट को एक्सट्रैक्ट करना है, अपने system से इस शीट को एक्सट्रैक्ट करना है। तो नॉर्मली हम लोग कैसे करते हैं, राइट क्लिक मूव, यहाँ पे move and copy, create copy. अब कोई पर्टिकुलर फाइल में मूव करना है, उस फाइल का लिस्ट देते हैं, नई फाइल में करना है तो यहाँ पे न्यू वर्कबुक करते हैं, तो इस फाइल को कॉपी करके एक नया फाइल ऐड करके बुक टू में डाल देता है। फिर इसको सेव सेव एज करके आगे हम आगे अपना जहाँ मेल करना है मेल कर देते हैं, राइट। इसको वीबीए के थ्रू कैसे करेंगे, तो इसको वीबीए के थ्रू करने के लिए हमें कोड लिखना पड़ेगा कि सीट, यहाँ पे sheet one dot copy, sheet one dot copy सिर्फ इतना लिख दीजिएगा तो एक नई फाइल में इसको इंसर्ट कर देगा। फिर फिर वो जो फाइल में कॉपी करेगा वही फाइल एक्टिवेट होगा, आपका मेन data फाइल डीएक्टिवेट हो जाएगा। तो यहाँ पे हम यहाँ पे लिखेंगे active work book dot save as और यहाँ पे पाथ और फाइल नेम विथ एक्सटेंशन डाल देंगे, ठीक है।
तो आपका फाइल कॉपी होके में चला जाएगा। लेकिन मुझे कॉपी विद इन the file करना है, मतलब मुझे इस, इसको कॉपी करना इस तरीके से यहाँ पे करना है। हम कंट्रोल प्रेस करके करते हैं ना, यहाँ पे मूव एंड कॉपी में सेलेक्ट करना, विद इन फाइल करना है हमको। तो उसके लिए यहाँ लिखेंगे सीट वन डॉट कॉपी और फिर यहाँ पे बिफोर आफ्टर में किस सीट से पहले या किस सीट के बाद करना है। तो मुझे सबसे लास्ट वाले शीट पे करना है, तो हम यहाँ जो सीट ऐड करने वाला मेथड था इसको कॉपी कर लेते हैं और यहाँ पे आफ्टर कॉमा दिया, बिफोर को स्किप किया और आफ्टर पे आ गए और हमने बोला सबसे लास्ट में इसको कॉपी कर दो। लेकिन मान लीजिए कि मेरे पास बुक टू या बुक थ्री कोई फाइल खुला हुआ है, बुक थ्री, मुझे बुक थ्री के सबसे लास्ट वाले पे ऐड करना है या किसी पर्टिकुलर फाइल के बाद ऐड करना है, तो बुक थ्री आपका ओपन होना चाहिए और इससे पहले आप डाल दीजिए यहाँ पे कि वर्क बुक्स और यहाँ पे book three dot X L S M, ये जो भी एक्सटेंशन है आपका, और ये इस तरह से डालिए। ओके, तो ये आपको बुक थ्री के फाइल में कर देगा। तो फाइल का नाम देंगे तो उस पर्टिकुलर फाइल में होगा, फाइल का नाम नहीं देंगे तो विद इन फाइल में होगा, और कुछ नहीं देंगे तो न्यू फाइल में होगा। शीट को कॉपी करना, शीट कॉपी समझ में आ गया?
हेलो सुजीत सर, ये तो सीट वन तो बाय डिफॉल्ट ही रहता है ना वर्कबुक में, ओपन होती है तो।
हाँ नहीं, जैसे यहाँ पे यहाँ यहाँ देखिए जो सीट होता है ना उसके आगे यहाँ प्रॉपर्टी नेम लगाया हुआ है। अगर प्रॉपर्टी नेम नहीं है तो हमने बताया ना इन चारों में से कोई एक होता है, तो प्रॉपर्टी नेम नहीं लगाना है आपको, तो कैप्शन नेम लगाइए इस तरह।
जैसे मान लीजिए सीट वन है तो सीट टू डॉट कॉपी करेंगे तो सीट टू पे जाके कॉपी हो जाएगी ना।
हाँ, सी टू जो ए है आपका इसको कॉपी करेगा, लेकिन सी टू का नाम अगर मैंने मान लीजिए जनवरी कर दिया तो आपको क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे सी टू के जगह पे यहाँ पे जैन करना पड़ेगा, ठीक है ना। तो सीट के दो नेम होते हैं, देखिए किसी भी सीट के दो नेम होता है, एक होता है प्रॉपर्टी नेम, एक कैप्शन नेम। प्रॉपर्टी नेम ये होता है जो बाहर से, कैप्शन नेम होता है जो बाहर आपका दिखता है, तो यूजर इसको देख पाता है, इसे यहाँ पे जैन कर दिया हमने। एंड कैप्शन नेम होता है जो कि सिर्फ प्रोग्रामर को प्रोजेक्ट एक्सप्लोरर में दिखता है, जैसे यहाँ दिख रहा है आपको, समझे। तो अगर प्रॉपर्टी नेम में चलना है तो आप इसके अकॉर्डिंग कीजिए, अगर आपको कैप्शन नेम जैसे जैन के अकॉर्डिंग चलना है तो इस मेथड के लेना पड़ेगा। सीक्वेंस नंबर इस मेथड पे एक्टिव शीट तो एक्टिव शीट है, इसके बारे में हमने लास्ट क्लास में समझाया था, I think आप सही से देखे नहीं होंगे। तो सीट कॉपी कर लिया हमने, कॉपी करने के बाद अगला बात आती है सीट को मूव करने का। तो मूव का भी सेम प्रोसीजर है, बस कॉपी के जगह पे मूव कर दीजिए, मतलब कि कंट्रोल एक्स कट कर देगा वो।
तो इस तरह से मूव हम करते हैं। तो कॉपी और मूव दोनों समझ में आ गया, कोई डाउट तो नहीं है आप लोगों को?
सर मेरा एक क्वेश्चन था सर।
हाँ बोलिए।
जी सर, मुझे दो शीट जो है सेम टाइम में कॉपी करना है, तो वहाँ सीट वन सीट टू दो बार कॉपी लिखना होगा या?
देखिए फिलहाल तो दो बार लिखना पड़ेगा, लेकिन इसके लिए भी एक कोड है जिसका यूज कर सकते हो। अब चलिए हम बता ही देते हैं कि कोड क्या है। सौरभ गुप्ता जी, आपने तो सेलफोन से ज्वाइन किया है, तो फिर रिकॉर्डिंग कैसे करेंगे आप? तो अगर मान लीजिए कि दो शीट करना है तो यहाँ पे क्या होता है कि आपको ये सीखना पड़ेगा कि एक बार में मल्टीपल शीट को सिलेक्ट कैसे किया जाता है। तो मल्टीपल शीट्स के लिए यहाँ पे शीट्स लिखा आता है और यहाँ पे एरे देना होता है, और फिर यहाँ पे इन्वर्टेड कॉमा में अपने शीट्स के नेम कॉमा कॉमा करके डाल दीजिए। कैप्शन नेम ध्यान रखिएगा, यहाँ पे क्या डालिएगा, कैप्शन नेम डॉट सेलेक्ट। एक साथ अगर दो सीट या दो से ज़्यादा करना चाहते हैं तो इस फॉर्मेट में फिर आपको यहाँ पे डॉट मूव करना होगा या डॉट कॉपी करना होगा। बाकी प्रोसीजर सेम रहेगा जो है।
ओके।
Sir, hello.
बोलिए, सुन रहा हूँ,
हेलो.
बोलिए एकता जी, सुन रहा हूँ।
यस सर, अगर मुझे मल्टीपल वर्कबुक से सपोज एक एक शीट लेके दो चार वर्कबुक से एक नई वर्कबुक में कॉपी करना है।
तो आपको वन बाय वन करना पड़ेगा। पहले वर्कबुक को ओपन करना पड़ेगा, फिर उसको सीट को मूव एंड कॉपी करना पड़ेगा, फिर उसको क्लोज, फिर दूसरे सीट को ओपन, फिर मूव एंड कॉपी, फिर क्लोज, फिर तीसरे सीट को मूव एंड कॉपी, फिर क्लोज, वन बाय वन करना पड़ेगा।
ओके।
ठीक है,
ओके।
चलिए अब मूव एंड कॉपी के बाद हम बात करते हैं हिडन का, कि किसी सीट को हाइड कैसे किया जाता है। तो सीट वन डॉट हमने यहाँ पे हिडन विजुअल, यहाँ पे विजुअल होता है विजुअल। अब विजुअल में हमने इक्वल किया तो इसमें तीन चीजें हैं। अब हमने सीट हिडन कर दिया। अब एक चीज फिर दोबारा समझाता हूँ कि मैंने यहाँ पे सीट वन लिया है, लेकिन आप अपने सिचुएशन के अकॉर्डिंग इन चारों में से कोई एक ले सकते हैं। ठीक है, प्रॉपर्टी नेम पता है तो प्रॉपर्टी नेम, कैप्शन नेम पता है कैप्शन नंबर, अगर कुछ ना पता हो तो सीरियल नंबर पता हो तो सीरियल नंबर या एक्टिव शीट।
तो sheet one dot visual equal to sheet hidden कर दिया, मतलब कि जैसे नॉर्मली हम लोग यहाँ से हाइड करते हैं ना, सीट वन को हाइड कर दिया, ये हाइड कर देता है, जिसको कोई भी इजीली इसको यहाँ से अनहाइड कर सकता है, कोई भी इजीली। मैं चाहता हूं कि मेरा यूजर मेरे सीट को अनहाइड ना कर सके, तो उसके लिए आपको यहाँ पे कोड देना पड़ेगा कि sheet one dot visual equal to Excel sheet very hidden, Excel sheet very hidden, तो यहाँ पे आपको आएगा, राइट। वेरी हिडन में क्या हुआ कि यूजर हाइड होने के बाद यूजर यहाँ से हाइड नहीं कर सकता। उसके लिए आपको वीबीए के जरिए ही कोड लिखना पड़ेगा, visual equal to Excel sheet visual. आप बोलोगे सर तो कोड तो कोई भी लिख सकता है क्या, लेकिन आप वीबीए की कोड में भी पासवर्ड लगा सकते हैं। कैसे? विजुअल Visual Basic एडिटर के टूल्स के अंदर आपके यहाँ पे वीबीए प्रोजेक्ट प्रॉपर्टीज दिखता है, इस पे चले जाएं, प्रोटेक्शन पे चले जाएं, lock protect lock protect for viewing, और यहाँ पे पासवर्ड डाल दें और फिर फाइल को सेव करके वापस रीओपन करें, तो बगैर पासवर्ड के आप इस किसी भी कोड को एक्सेस नहीं कर सकते हैं। तो इस सीट को हाइड और अनहाइड करने की बात रही। उसके बाद हम बात करते हैं सीट को प्रोटेक्ट करने की कि पासवर्ड कैसे डाला जाएगा। तो यहाँ पे हम सीट वन डॉट प्रोटेक्ट और फिर यहाँ पे हम अपना पासवर्ड दे देते हैं। लेकिन पासवर्ड के बाद भी आपने देखा कि इतने सारे हैं जिसको ऑप्शंस है, तो क्या है चलिए इसके बारे में बताते हैं। जब हम सीट को प्रोटेक्ट करते हैं तो इसमें बहुत सारे ये होते हैं, अलाउंस होते हैं कि आप allow user worksheet active worksheet sorry allow all user of this worksheet to, मतलब कि पासवर्ड डालने के बाद क्या क्या कर सकता है, जैसे शॉर्ट कर सकता है। तो मुझे मान लीजिए अलाउ शॉर्ट करना है तो यहाँ पे आप कॉमा कॉमा करके जा सकते हैं इस तरह से। जिसको नहीं करना डालिए, इसको स्किप कर दीजिए। अलाउ शॉर्टिंग यहाँ पे आप कर दीजिए ट्रू, ट्रू एंड फॉल्स देना है, ठीक है। चेकबॉक्स जहां होता है वहां पे ट्रू एंड फॉल्स ही देना होता है। तो ये आपका प्रोटेक्ट हो गया। अब प्रोटेक्ट हुआ है तो उसको अनप्रोटेक्ट भी करना पड़ेगा। तो अनप्रोटेक्ट करने के लिए सिंपल अनप्रोटेक्ट और यहाँ पे पासवर्ड डाल दीजिए, ओके। तो सीट को हमने सेलेक्ट किया, हमने ऐड किया, हमने रीनेम किया, फिर हमने मल्टीपल सीट भी ऐड कर सकते हैं। यहाँ पे सीट को डिलीट किया, सीट को कॉपी किया, मूव किया, सीट को हाइड अनहाइड किया, प्रोटेक्ट अनप्रोटेक्ट किया। उसके बाद बारी बारी आती है लास्ट टैब कलर करना, मतलब कि इसकी जो बैकग्राउंड कलर है, जैसे हमने येलो कर दिया या कुछ कर दिया, तो इस तरह के कलर कैसे किया जाए। तो यहाँ पे हम करेंगे C one dot tab dot colour और इक्वल टू यहाँ पे V V red green blue cyan magenta, यहाँ पे आप कलर डाल सकते हैं। तो ये वही सीट पे, तो सीट पे हम इतना ही काम करते हैं ना, कोई और तो काम नहीं करते ना एकता जी,
हाँ जी सर।
सीट पे इतना ही काम करते हैं ना हम जनरली।
हाँ हाँ, क्लियर है सर।
तो अब जैसे कि हमने आपको यहाँ पे कोड को एक्सप्लेन किया है, तो एक कोड इंडिविजुअली वर्क करेगा पूरा का एक साथ नहीं, क्योंकि इसके आप कोई कोड आपस में कोई रिलेट नहीं है। वैसे मैंने समझाया है कि किस काम के लिए कोड लिखेंगे हम और क्यों लिखेंगे।
हम्म हम्म।
तो इसको अगर रन करना चाहते हैं तो वन बाय वन रन कीजिएगा, ठीक है।
सर ओके सर, आप एक एग्जांपल दे सकते हैं क्या कि एक शीट को कॉपी करके नई व- नई मतलब जो एक एग्जिस्टिंग वर्कबुक है उसमें कैसे पेस्ट करेंगे?
देखिए अगर मान लीजिए कि किसी आपको, तो यहाँ पे सब्जेक्ट इसमें दिखाता हूँ, मैंने दिया। सबसे पहले तो आप पहले एक काम कीजिए कि dim f as a string, या फिर स्ट्रिंग नहीं छोड़िए, एफ इक्वल टू कीजिए active work book dot file name, name file name ले लीजिए कि आप किस फाइल पे data कॉपी पे, आपका फाइल कौन सा है, माइक्रो रन करते समय कौन सा फाइल एक्टिव है, ठीक है ना।
हम्म, ओके।
उसके बाद यहाँ पे आप करेंगे वर्क बुक्स डॉट ओपन, जिस फाइल को ओपन करना है उसका पाथ एक्सटेंशन डाल दीजिए, ठीक है।
हम्म
फिर उसके बाद जिस सीट पे जाना है, कौन से सीट का कॉपी करना है, अगर सीट का पर्टिकुलर नाम पता है जिसके data वगैरह, तो यहाँ पे उस data शीट पे आप जाएंगे।
हम्म।
data शीट को कॉपी करना है, सिर्फ पूरे से data कॉपी करना है ना, सिर्फ पूरे सीट को कॉपी करना है ना सर।
यस सर, पूरी शीट को, यस सर।
हाँ, इसको कीजिए यहाँ पे कॉपी, कॉपी कॉपी करने के बाद यहाँ पे कॉमा आफ्टर, आफ्टर में करेंगे ना
हाँ जी।
लास्ट में, sheets dot sheets dot com com, लेकिन कहाँ पे, तो ये आपको देना होगा वर्क बुक्स और यहाँ पे आपका एफ जो फाइल का नेम है आपका, समझे, ये फाइल में पेस्ट कर देगा।
Okay. Yes sir.
पेस्ट होने के बाद फिर आपका जो वर्क, यहाँ पे वर्क बुक्स, और इसमें जो आपने नेम डाला हुआ है ना फाइल में, जो ओपन किया था आपने नेम विद एक्सटेंशन, उसको आप क्लोज कर देंगे ट्रू करते हुए।
Hmm.
और सेम प्रोसीजर आप दूसरे फाइल के लिए, आपका पहला फाइल हो गया, फिर यहाँ पे आपका दूसरे फाइल के लिए यहाँ पे फाइल टू हो जाएगा, यहाँ पे फाइल टू हो जाएगा। ठीक
Hmm.
समझे कि नहीं?
Okay sir, yes sir, clear.
हाँ, तो इस तरह से आप कई फाइलों का data एक सीट में मूव कर सकते हैं। तो मूव कहाँ हो रहा है, ये आपका वर्कबुक। अब मान लीजिए कि आपको पता है कि आपका वर्कबुक data है, तो इसको करने की जरूरत नहीं है। जहां पे आपने एफ यूज किया है वहां पे आप data dot X या एक्स एक्स एम जो भी आपका एक्सटेंशन है
इस पे आज वो नहीं चल रहा है यूट्यूब पे।
वो डाल दीजिए, ठीक है।
चुप परेशान है।
बट ये File open होनी चाहिए, ओपन
Okay sir, okay sir.
ये बटन।
होगा तभी होगा, याद रखिएगा।
Okay sir.
Okay, चलिए आज के लिए इतना ही।
Okay sir.
इस पे प्रैक्टिस कीजिए, कल इससे रिलेटेड हम आपके साथ प्रैक्टिस करेंगे, एक एक प्रोजेक्ट को करेंगे, ठीक है।
Okay sir.
मिलते हैं कल। Okay, good night.
Good night sir.